दोस्तों, बच्चों में होने वाली बो लेग डिफॉर्मिटी यानी कि बच्चा जब जन्म के बाद चलना शुरू करता है तो उसके दोनों पैरों के बीच में काफ़ी गैप होता है, उसके पैर धनुषाकार शेप के अंदर हो जाते हैं। इस समस्या को देखकर काफ़ी पेरेंट्स घबरा जाते हैं कि उनके बच्चों के अंदर कहीं कोई विकृति तो डेवलप नहीं हो गई है। तो दोस्तों, आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। बच्चों में होने वाली ये बो लेग डिफॉर्मिटी तीन से चार साल की एज के अंदर सेल्फ करेक्ट हो जाती है। कुछ जिन बच्चों के अंदर विटामिन डी की डिफिशिएंसी होती है या फिर जो बच्चे माँ के पेट के अंदर गलत पोजीशन में होते हैं, उन बच्चों के अंदर ये बोलेग डिफॉर्मिटी देखने को मिलती है, जिसको एक्सरसाइज के थ्रू करेक्ट किया जा सकता है। बहुत ही रेयर चांसेस के अंदर हमें सर्जरी या किसी ब्रेस की ज़रूरत पड़ती है। इसका पूरा डिटेल वीडियो हम आपके लिए लेके आने वाले हैं, तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा ऐसे और हेल्दी वीडियोज़ के लिए।